लो एवरीवान वेलकम टू गोल्डी तेस्फ़ल किचन आज आप पी देख रहे हैं ना मुली जो पक जाती है यह से मुली बड़ी हो जाती है इसे यह देखे इब ड़ी तो उनके यह सिंग्रे बन जाते है उपर मोग्रे, सिंग्रे, जो भी कहें आप कुछ इस तरह के तो यह बहुत सारे लगे वे हैं यह देखे बहुत सारे हैं तो हम इनको तोड़ने वाले हैं और फिर इसकी बनाने वाले हैं सिंपल सी सब्ची यह देखे कितने सारे लगे हैं यह देखो और यह और्गनिक है इसके दोनों साइड से कट करके ना हम इनके छोटे-छोटे पीस कर लेंगे और इतने सॉफ्ट हैं यह देखिए हाथ से यह तूट रहे हैं तो इनका टेस्ट भी बिल्कुल अलगाएगा जो मार्केट में नहीं मिलते ना इतने सॉफ्ट हैं यह देखिए जो भी पांई इसमें ना Extra वह हम इसे थोड़ा सा निचोल लेंगे एक तो कड़्ाइगा में बनाते हैं सबजी और अइक और यह निचोड के बनाते हैं ना तो यह मैंने ले लिये हैं सिंग्रे इनको ऐसे निचोड लिया है इसमें देखिए पानीन का कर लिया है खतम और आलू को मैंने उबाल लिया है यहां मैं दिखाऊं आलू को भी मैं थोड़ा सा ऐसे हाथ से ही तोड़ूंगे जो उबलेवे आलू है ना उनको मैं हाथ से ही तो यह हैं चला प्रीश्या कर शाच के चब्साël्जों काम में प्रेपरेशन करने पड़ेगे फिर उसके बाद में ताडका बनाएंग़ हमने सबसे पहले 2 टेबल स्पून मुट को रख दिया है गर्म पहले कर लिया था और मैं आप और शाच के इंसको इसười का इंब अब में क्या करते हूं नमक में हमेशा ना मिक्षर में ही डाल लेती हूं क्योंकि हाथ से आप मैं इसको मिक्स कर सकते हैं तो नमक आप स्वाद के अनुसार इस मिक्षर में डाल लिए तेल गरम हो गया है इसमें डाल गया हम थोड़ा जीरा जीरा तरकने देते हैं यह सबजी भीना बहुत बहुत यमीत है बहुत ही साथ आप जरूर बना के देखिए दो हमने प्याज को पारी काटिया है मैं और कुछ इसमें जादा नहीं डाल रही हूं सिंपल प्याज जीरे की सबजी बना रही हूं सुखे मसाले हम इसमें डालेंगे जीरा भुन गया है अ आप अपने स्वाद के अनुसार कम जादा कर सकते हैं और हल्का गुलाबी हो जाए प्याज अचलब अच्छे से साउफ हो जाए तब तक हम इसको बूलेंगे और थोड़ा डाल रहे हम इसमें इक उटा हुआ धनिया साब धनिया जोता है उसको ऐसे क्रश कर लिया है इसमें दालेंगे हम थोड़ी सी खल्दी स्वाद के नुसार नमक इसमें भी डालेंगे हम नमक और यह लाल मिर्च कि कितना अच्छा कलर कितनी अच्छी खुश्वू आ रही है और मसाले जले नहीं जैसको बिलकुल दीमा रखेंगे तक यह अच्छा लगता है इसमें और अब हम ढालेंगे इसमें सारा मिश्रण इसको अच्छे से निक्स करेंगे, बहुत ही यम कुश्रू है, कोई ज्यादा आपको ग्रेवी बनाने की जोगत नहीं है, जब भी आपको सुफी सब्जी ऐसे खानी होता आप खा सकते हैं, फोरा समय इसमें डालोंगी, ये पिसावा धनिया पॉडर, दो पिंच हम डालेंगे तो एक चमच घी, आज कल डॉक्टर्स भी कहते हैं कि आप घी जरूर लीजिए, ठीक है घी में पकाईए मत पर उपर से डाल में या सब्जी में डाल के खा सकते हैं थोड़ा बहुत, तो ये इसकी खुश्बू इतनी अच्छी आ रही है और में ही हां बता हूँ अगर आप तो एक ये जो सिंग्रे का मीठा पन है वो खुश्बू जो आती है कच्छे पन में, वो जो मीठा पन है सब्जी का तो वो बहुत बहुत अच्छा है, तो आपको पदा चलेगा कि हां ये सिंग्रे की सब्जी है, आइए करते हैं, प्लेटिंग थोड़ा सहरा धनिया डालने के बाद, और ये देखे हमारी ये यम सी लगने वाली सब्जी बिलकुल तयार है, जरूर ट्राइ कीजिएगा इस सीजन में, थैंक यू सो मच फो वाचिंग मैं वीडियोस,